बिद्यावान गुनियति चातुर। राम काज करीबे को अतुर। हनमान जी को राम जी के अलाबा कोई नहीं दिखाई देता। वो जहां जाते वहां राम जी दिखाई देते। एक और एक अंतर और सुनो। जो खुद की महमा गाता है वो विद्वान कहलाता है। लेकिन जो अपने गुरुदेव की और अपने प्रभू राम की महमा गाता है वही विद्यावान कहलाता है। विद्यावान गुनियति चातुर। राम काज कदिबे को आतुर। तो हनमान जी है विद्यावान और रामर कौन है। विद्वान आगे चोपाई पड़ो। विद्यावान हो गया अब आगे चोपाई क्या है। गुनियति चातुर। हनमान जी गुणी है। हनमान जी में सभी गुण है। अच्छा हनुमान जी में गुण कौन कौन से बलम सोर्यम सुतम सत्वम विक्रमो दाक्ष मुत्वम हनुमान जी में सभी बल है और सभी गुण होने के कारण हनुमान जी की जो सरण में आता है वो भी क्या हो जाता सब सुक लें तुम्हारी सरणा सब सुक लें तुम्हारी सरणा तुम्हेरा ख़गा हो को डर्ना सब सुक लें तुम्हारी सरणा सब भनमान जी में सकल गुल निधानम और विद्याबान गुनी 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 अतिचातर सब गुण है हनवान जी के अंदर और सब गुण होने के कारण ही जो हनवान जी का भक्त होता है उसको मिलता क्या सब सुख लहें तुम्हारी सर्णा उस उनके पास जाते ही हनवान जी की भक्ती करते ही सब सुख प्राप्त हो जाते लेकिन इतना ही नहीं जो हनमान जी का भक्त हो जाता देखो सुख मिलना बड़ी बात नहीं है पद मिलना बड़ी बात नहीं है धन मिलना बड़ी बात नहीं है ठिका रहना बहुत बड़ी बात पैसा आता तो सब के पास ठिकता नहीं है तो हनमान जी की भक्ती करने वाले को क्या लाब है हनमान जी की भक्ती करने वाले को गोस्वामी तुर्जिजा जी कहते भाईया एक लाब ये है केवल सुख फ्राप्त नहीं होगा हनमान जी की बुजा करने के बाद प्रिये पागलो हनमान जी महराज उसकी रख्षा भी करेंगे इसी लिए हनमान जी की चौपाई बेद्यावान की अतिचाग बेद्यावान की अतिचाग गुनी अतिचाग बहुत चतुर है हनमान जी गुन क्या क्या हनमान जी में दस गुन विसेश है पहला तेज दूसरा धैरिये धैरिये कितना हनमान जी मराज लंका में गए रामण के सामने रामण ने पूँच में आग लगवाई बाज़ई डोली देही सब तारी मारे कोई लात मार रहा चरन का प्रहार कर रहा कोई ताली बजा रहा लेकिन हनमान जी धैर में खड़े हैं तो तेज धैरिये यस हनमान जी का यस कितना चारों युग परिताप तुम्हारा इतना यस है चारों युगों में और कितना यस जय कपीस तेहूं लो उजाग हनमान जी का यस इतना बड़ा है तीनों लोकों में धमाल बजरंग बली का कमाल हलमान जी ने आकास में जाकर सूर को निगल कर आकास में धमाल मचाई प्रतवी पर रामण की लंका जलाकर प्रतवी में धमाल मचाई और पाताल में अही रामण को मार करके धमाल मचाया तो यस इतना दक्षता क्या क्या सक्ति अरे सक्ति का तो पूछाई मत हलमान जी में बल कितना रामेदूते अतुलेते बलधामा बल कितना एक दस हजार हातियों बराबर जिसमें बल हो उसे दिगज कहते है दस हजार हातियों बराबर जिसमें बल हो उसे दिगज कहते है और दस हजार दिगजों बराबर जिसमें बल हो उसे एराबत कहते है और दस हजार एराबत हाती इंद्र का जो है दस हजार एराबत बराबर जिसमें बल हो उसे इंद्र कहते है और दस हजार इंद्रों बराबर बल हनमान जी की पूछ के एक बाल में है इतना बल है बजरंग बली के पास इतना बल है इसलिए गोस्वामी तुलसीदाय जी बोले काउंट क्यों करें के 20 केजी का बल है के 50 केजी का बल है के 4 टन का बल है गोश्वामी तुलसीदाजी बोले काउंट नहीं करना एक खटा लिग दो बोले क्या बोले रामदूत अतुलेत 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 बलधामा बोले गिंती नहीं है अनलेम्टेड है चाहे जितनी कॉल लगाओ सफिरी है बोलो सीतारा जोर से बोलो